Hello everyone, Radhe Radhe, कैसे हैं आप सब? तो ये टाइम है शाम का, लगभग शाम के पाँच बज रहे होंगे। तो मैं यहाँ पे कर रही हूँ गाजर का हलवा बनाने की तैयारी। मैंने आपसे कल कहा था, बट कल मैं नहीं बना पाई थी। तो यहाँ पे मैं गाजर को मैंने ग्रेट कर लिया है और ग्रेट करके मैं इसको बॉईल होने रख रही हूँ। तो इस तरीके से मैं गाजर का हलवा बनाती हूँ, बहुत ही सिंपल तरीके से बनता है। उबालने रख दूँगी और इसमें मैं थो एक गिलास करीब दूध डालूँगी। ये आप दूध देख रहे हो, एक गिलास करीब दूध डालूँगी, जिससे कि हलवे का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और गाजर में आ, मतलब नीचे से लगेंगी भी नहीं। यहाँ पे इसको मैं सिम आंच पे रख दूँगी, एक सीटी लगाऊँगी बिल्कुल सिम पे। तो यहाँ पे रखने के बाद इसको पकने देते हैं। अब यहाँ देखिए गाजर हमारी सीटी एक आ गई थी, तो मैं अब इसको निकाल रही हूँ। तो मैंने इस तरह की कलछी ली है जो छेद वाली होती है, तो इसमें से मैं ऐसे ऐसे करके निकाल लूँगी। इसका जो पानी है ना वो मुझे नहीं निकालना है, बस इतना गाजर गाजर को हम निकाल लेंगे कुकर में से। और इसके पानी का भी हम यूज़ करेंगे, मैं आपको बताऊंगी इसका क्या यूज़ करना है पानी का। बहुत ही मतलब इसमें भाई ये पानी फेंकने लायक तो है नहीं, इसमें दूध भी है, तो इसका हम ना पराठों में यूज़ कर लेंगे, इससे कि पराठे आपके बहुत सॉफ्ट बनेंगे, क्योंकि इसमें दूध का पानी भी होगा ना और गाजर का पानी भी है, तो बहुत पौष्टिक है। इस वजह से इसका हम यूज़ कर लेंगे। और अभी मैं इसमें डाल दूँगी चीनी। इसको मैंने गैस पर रख दिया है, तो जब तक इसको चीनी घुलेगी नहीं तब तक मैं इसको चलाती रहूँगी। और गैस को मैंने स्लो सॉरी गैस को मैंने हाई ही रखा है। ये देखिए चलाते जाएंगे और चीनी जब घुल जाएगी ना फिर इसको इतना चलाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए चीनी घुल चुकी है। तो अब यहाँ पे मैं इसको बीच बीच में चलाती रहूँगी और अपने और भी काम देख लूँगी। फिर इतना मतलब अब इसका हमें पानी सुखाना है। ये जो चाशनी है इसकी चीनी की, तो वो हमें इसको सुखाना है बिल्कुल जैसे कि हलवे का रहता है। फिर उसके बाद जैसे वो गैस पर रख दिया है, मैं आ गई थी जो शाम के बर्तन होते हैं ना, तो मैं इसी तरह करती हूँ। जैसे सुबह के बर्तन होते हैं वो दोपहर में लगाती हूँ, जैसे कि पानी उनका निकल जाए, और दोपहर के जो खाने पीने के होते हैं वो शाम को मैं लगाती हूँ। तो ये दोपहर के खाने के बर्तन थे, तो मैं अभी इनको लगा रही हूँ। इनका पानी बिल्कुल निकल चुका है। और ऐसे कैसे मैं अपने और भी काम देखती जा रही हूँ, इधर हलवा भी बनता जा रहा है। तो यहाँ ना मेरा हलवा भी लगभग बन ही गया है। तो बस मैं इसमें मिलाऊंगी मावा। तो यहाँ मावा को भी मैंने फ्राई करके रख लिया है। तो इसमें से मैं आधा मावा लूँगी, क्योंकि ये एक किलो है, मुझे आधा किलो डालना है इसमें।
वैसे मैं कल सोच रही थी बनाने का, पर कल मुझे टाइम नहीं लगा था बिल्कुल भी, बहुत देर हो गई थी मुझे। तो आज मैं फिर मैंने कहा चलो आज मैं बना लेती हूँ। मावा मिक्स होने के बाद मैंने इसमें डाला है घी तो मैंने अभी इसमें घी थोड़ा डाला है। क्योंकि मैं क्या करती हूँ, जैसे जब लोग खाते हैं ना और वो उसको गर्म करती हूँ थोड़ा थोड़ा करके, उसमें मैं घी डालती हूँ तो वो अलग टेस्ट देता है। तो बस यहाँ पे घी मिल चुका है और मैं इसमें डालूँगी अभी काजू और वो रह गए हैं इलायची पाउडर तो वो मैं अभी आपको करके फिर दिखाऊँगी बाद में फाइनल। चलिए अब थोड़ा चलते हैं बाहर। अभी ना मैं जब से किचन में ही लगी हूँ। ये देखो कौन है।
पता नहीं।
ये देखो <laughs> ज़मीन पे लेटा हुआ है।
कुछ नहीं कहा।
क्या ढूंढ रहा है? हम्म? क्या ढूंढ रहा है? क्या?
वही एकदम गोल था।
क्या था?
नहीं पता।
क्या? हम्म?
अरे जिससे कल मैं खेला था वही रबड़ का।
अब देखो अभी इसकी तबीयत ठीक नहीं है और ऐसे ये ज़मीन पर लेटा रहता है, अभी ज़ुकाम भी हो रहा है इसको। ये इसके हाल हैं, बताओ कैसे ठीक होगा ये? तो चलिए मैं आपसे थोड़ी सी बातें कर लेती हूँ अभी, क्योंकि फिर मैं बनाऊँगी डिनर, उसकी तैयारी करूँगी। तो आज मैं डिनर में बनाने वाली हूँ मेथी मलाई मटर की सब्ज़ी, जो कि बहुत टेस्टी लगती है और एकदम ढाबा स्टाइल में बनाऊँगी। तो आप देखिएगा ज़रूर, वीडियो को स्किप मत किया करो, पूरा देखिए देखा करिए। और एक चीज़ मैं आपसे बोलना चाहती हूँ, प्लीज़ यार मेरी बात को समझना और मानना भी, आप लोग लाइक नहीं करते हो। लाइक मतलब मुझे इतना कम लाइक मिलता है ना, व्यूज़ के चौथाई भी लाइक नहीं मिलते हैं मुझे। तो क्या बात है, वीडियो अच्छी नहीं लगती इसलिए लाइक नहीं करते हो या भूल जाते हो। तो यार मुझे थोड़ा सा लगता है, वैसे लाइक से कुछ होता जाता नहीं है, ना तो आपका ही ना मेरा ही कुछ भी नहीं होता, बट हमें थोड़ा सा ये रहता है ना कि वीडियो अच्छी लग रही है या नहीं अच्छी लग रही है। <clears throat> तो अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक करो, तो पर पता तो चले कि हाँ लाइक डिसलाइक कुछ भी, और अच्छी लग रही है तो लाइक कर दिया करो। तो लाइक तो कम से कम किया करो यार, भूल जाते हो।
मैं ढूंढ रहा हूँ।
देखो यहाँ राघव जने क्या क्या लाला के रखता रहता है, जूते का डब्बा रखा है, मतलब जाने क्या क्या रखता है इसका पता ही नहीं। <laughs> देखो हम्म झंडा तो है।
झंडा।
चलो हाँ, तो मैं आज है ना एक बात आपसे बोलने वाली थी, मुझे कमेंट बहुत सारे आते हैं कि आप सूट पहना करो, सूट पहना करो। तो मैं आपसे बताना चाहती हूँ, मन तो मेरा भी बहुत करता है पहनने का, क्योंकि ये साड़ी में काम करना बड़ा मुश्किल रहता है, आपको पता ही होगा साड़ी में काम बहुत मुश्किल हो जाता है करना। सर्दियों में तो आप साड़ी पहन के काम, मतलब कभी कहीं से गीली हो जाती है, कभी कहीं से गीली हो जाती है, वो रहता है यार, मुझे पता है। जो साड़ी पहनते होंगे वो लोग जानते होंगे साड़ी में काम करना मुश्किल है। मेरा मन करता है पर क्या करूँ, मजबूरी है, ससुराल है, ससुराल में अलाउ नहीं है। बट मेरे से मम्मी ने बोला है, ऐसी बात नहीं है, उन्होंने बोला है। देखो क्या लिख रहा है मेरे हाथ में, मैं कुछ हिसाब लगा रही थी। <laughs> तो ये छुड़ाया भी नहीं है। जैसे मम्मी ने बोला है कि तुम पहन सकती हो अगर तुम्हारा मन है तो, बट वो ये है ना, अब कभी पहने नहीं है शुरू से तो फिर मेरा मन नहीं करता। ये लगता है कि जब नहीं पहने तो अब क्या है यार, छोड़ो कुछ नहीं, तो इसलिए फिर मैं नहीं पहनती हूँ। तो चलिए जाने दो इस बात को। और क्या बोल रही थी मैं, मैं भूल जाती हूँ। आप एक चीज़ बताना मुझे, एक मैं आपसे पूछना चाहती हूँ और प्लीज़ मुझे सब लोग बताइएगा कि मैं वीडियो कौन से टाइम में अपलोड करूँ, मतलब पब्लिश कौन से टाइम करूँ। आपको दोपहर में सही लगता है वीडियो को मतलब मैं डालूँ या सुबह डालूँ, कौन से टाइम डालूँ यार। मैं आपसे पूछ के ही कुछ करना चाहती हूँ। आप लोग को जब देखना पसंद करते हो, जब आप पे टाइम हो तो, क्योंकि मैंने भी दोपहर में भी डाल के देखी थी तो मुझे ठीक लगा था। तो मुझे आप बताइएगा सुबह या दोपहर में कब मैं डालूँ, तो उसी टाइम में वीडियो डाला करूँगी। और किस तरह के वीडियो आप देखना चाहते हो, आपको मतलब मेरा काम, व्लॉग या खाना पीना क्या पसंद है, खाना बनाना पसंद है, व्लॉग यो मतलब काम जो डेली रूटीन होता है वो पसंद है, या मुझसे बातें करना पसंद है, तो उस टाइप से मैं कुछ कोशिश करूँगी और अच्छा करने की। तो चलिए अभी कर लेती हूँ डिनर की तैयारी। तो मैं आपको पहले तो दिखाऊँगी क्या क्या चीज़ चाहिए उसके लिए। तो चलिए, तो यहाँ मैं आपको हलवा दिखा रही थी, मैंने काजू और इलायची वगैरह डाल दी है, तो यही था इसका फाइनल। और अब मैं बना रही दिखा देती हूँ आपको सामान जो मेथी मलाई मटर के लिए चाहिए। तो यहाँ पे मेथी है, मैंने उनको साफ़ करके काट के धो के रख दिया है अच्छे से, इसका पानी वानी निकाल के बिल्कुल। और ये है प्याज एक कटा हुआ और अदरक लहसुन पेस्ट एक चम्मच और दो टमाटर का प्यूरी मैंने बनाया है, ये देखिए। और एक कटोरी मटर है हरी वाली, बिल्कुल जो ताज़ा मटर होती है ना वो है बिल्कुल। आप चाहे तो फ्रोज़न मटर भी यूज़ ले सकते हो। और एक कटोरी मुझे मलाई भी चाहिए, वो मैंने भी नहीं ली है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले कढ़ाई रखूँगी और इसमें डालूँगी मैं थोड़ा सा एक चम्मच के करीब ऑयल, बिल्कुल एक चम्मच ऑयल डालूँगी। तो उसको गर्म करने के बाद सबसे पहले ना हम मेथी को थोड़ा सा फ्राई करेंगे, थोड़ा सा मेथी को करेंगे जैसे बिल्कुल ये थोड़ी रह जाए और इसका अलग टेस्ट अच्छा आता है। फिर ऐसे करने से ना मेथी को इस तरह से हम कर लेते हैं तो टेस्ट अच्छा आता है। तो इसमें थोड़ा सा ऐसे करके आप इसको निकाल लीजिए मेथी को। और ये आपको दिख रही है थोड़ी रह जाती है मेथी बन के, बहुत थोड़ी सी दिखाई देती है फिर। तो इसको मैं निकाल लेती हूँ इसमें से। बस फिर मैंने उसी कढ़ाई को साफ़ करके फिर से रख लिया है, तो फिर इसमें ऑयल डाल लूँगी। तो ऑयल आप कोई भी ले सकते हो, रिफाइंड ऑयल या सरसों का ऑयल। तो मैंने ऑयल गर्म हो गया है, तो यहाँ पे मैंने कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं, जैसे तेज़पत्र और काली मिर्च और एक छोटी इलायची वो लिया है मैंने। उसको डालने के बाद एक चम्मच जीरा डाला है। उसको डालने के बाद फिर मैं यहाँ पे प्याज को फ्राई करूँगी। तो यहाँ पे हम कटी हुई जो प्याज है वो डाल देंगे। इसको भूनने के बाद तो प्याज को हम मतलब हमको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, थोड़ा सा गुलाबी ही रखना है इसको, जैसा कि मैं आपको दिखाऊंगी। तो एकदम से नहीं इसको पकाना है, हल्का गुलाबी। जब प्याज गुलाबी हो जाएगा तो यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, उसको भी हम भून लेंगे, कच्चापन निकाल देंगे उसका भी। और प्याज का भी हमको कच्चापन ही निकालना है, हल्का सा गुलाबी करना है। और फिर मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने टमाटर की पीस करके बनाया था वो मैं इसको मैं डाल दूँगी, तो उसको भी हम पकने देंगे। अब इसमें हम डालेंगे मसाले। तो यहाँ पे मैंने हल्दी डाली है, थोड़ी सी ही डाली है, लाल मिर्ची पाउडर डाला है और धनिया पाउडर डाला है दो चम्मच के करीब। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, ये ऑप्शनल है, बस बट इससे कलर बहुत अच्छा आता है, तो ये आप डाल दीजिए इसको। फिर अब इसमें मैं डाल दूँगी नमक। जैसे कि आपको पता है टमाटर डालने के बाद मैं नमक डालती हूँ, जिससे कि टमाटर अच्छे से पक जाते हैं। तो नमक डालने के बाद फिर हम इसको पकने देंगे ढक कर के, जब तक कि इसका ऑयल स्प्लिट ना हो जाए, यानी ऑयल न दिखने लगे, ऊपर ना आ जाए, तब तक हम इसको पकने देंगे। तो यहाँ देखिए ऑयल इसका ऊपर आ गया है अच्छे से। तो अब हम इसमें डाल देंगे मटर। तो ये मटर हरी है ना, तो इसको हम मिक्स करके थोड़ा सा इसमें मैं पानी दूंगी, जिससे कि ये मतलब जल्दी से गल जाए मटर। थोड़ा सा पानी, जिससे सूखा सूखा ना लगे, मसाला जले ना। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मैंने पानी किया है। इसको मटर को पकने तक, बहुत सॉफ्ट मटर है, बहुत जल्दी पक जाएगी। तो यहाँ पे मैं दो से तीन मिनट पकाऊंगी बस, बहुत जल्दी बन जाती है ये। तो यहाँ पे देखिए मटर हमारी गल चुकी है। अब मैं इसमें डाल दूँगी मेथी। ये देखिए मटर गल गई है, तो अब मैं डाल दूँगी इसमें मेथी। तो मेथी को डाल करके भी हम थोड़ी देर ऐसे पकाएंगे। जैसे मेथी वैसे तो बहुत जल्दी हो जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। फिर हमने पहले भी उसको फ्राई कर लिया था तो बहुत जल्दी बन जाएगी। तो अब इसको हम मेथी में भी थोड़ा सा मैं पानी लगा दूँगी, जिससे कि मेथी भी एकदम सूखी, मतलब मसाले नहीं जले, कुल मिला के ये हो रहता है। तो यहाँ इसको भी हम ढक करके थोड़ी देर के लिए पकने देंगे, दो से चार मिनट बस। तो यहाँ पे देखिए ये बन चुका है, मतलब पक चुकी है मेथी भी और टम वो भी मटर भी। अब हम यहाँ पे जो मलाई ली है मैंने एक कटोरी भर के, घर की मलाई है ये, दूध से निकाली हुई, वो मैं यहाँ पे मिक्स कर दूँगी इसमें। ये देखिए, तो इसको मिक्स करने के बाद अब हम इसको ढक कर के पकाएंगे जब तक कि इसका ऑयल ना निकल आए, बिल्कुल ऊपर ऊपर ऑयल ना दिखने लगे। ऑयल क्या वो घी होता है ना मलाई का, तो वो ना निकलने लगे तब तक हम इसको बस पकाएंगे। बाकी ये सब्ज़ी तो बन गई है इसको ढक करके। तो यहाँ देखिए सब्ज़ी में ऑयल ऑयल ऊपर आ गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला। बस गरम मसाले के बाद अगर आप चाहें तो कसूरी मेथी भी डाल सकते हो, वो मैंने नहीं डाली क्योंकि ऑलरेडी मेथी इतनी है इसमें तो मैं नहीं डाला, वरना वो भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है, सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनी थी।
फिर उसके बाद मैं आ गई थी कमरे में बच राघव को पढ़ाने के लिए। तो यहाँ मैं देख रही थी, देखो कितना फैला के डाल देते हैं बच्चे कहीं। जब भी जूतों का वो था, वो ऐसी ऐसी चीज़ों से खेलता है मतलब कुछ ना कुछ लेके सारा बिस्तर, कहीं कपड़े, कहीं कुछ कहीं कुछ तो मैं उसको डांट रही थी और पढ़ा भी रही थी। फिर मैंने बिस्तर सही किया, तभी ये आ गए थे। बट इनको नहीं पता था कि कैमरा ऑन है, मैंने इनको बताया भी नहीं था, ये कपड़े भी उतारने लगे थे। तो मतलब आ ये गए थे बाहर तो वहाँ से आए थे, कुछ सामान लेके आए थे। बट इनको भी पता नहीं है तो मैं राघव को पढ़ा रही थी। जब जैसे ये शर्ट वर्ट उतारने लगे थे ना, कपड़े चेंज करने लगे थे, तब फिर मैंने इनको बाद में बताया कि <laughs> मैं हंस रही हूँ, इनको बताया मैंने कि मतलब कैमरा ऑन है, तब फिर ये बाहर चले गए एकदम से, क्योंकि ये कैमरे में आना नहीं चाहते हैं, इनको मतलब ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है, पसंद नहीं है। इसलिए इस वजह से, क्योंकि ये ना कैमरा शाही हैं थोड़े से तो यहाँ पे ये मुझसे वहीं से बात कर रहे थे और मतलब <laughs> मैं हंस रही थी और ये मुझे हंसा रहे थे बार बार कुछ ना कुछ बात करके। तो बस यहाँ पे राघव को थोड़ा सा पढ़ा के फिर मैं बनाऊँगी रोटियाँ, क्योंकि अभी रोटियाँ नहीं सेकी हैं मैंने। तो बस राघव को मैं बोल रही थी तो जब तक याद कर, मैं आपके लौट के तुमसे सुनूँगी, क्योंकि कुछ ये भूल रहा था तो मैं सोचा ये सामान है, देख लेती हूँ क्या लेके आए हैं। तो यहाँ पे ये सामान लाए थे, मैं खिला रही थी तो ये लाए थे शायद हरा धनिया ख़त्म हो गया था, वो लेके आए थे। <clears throat> हरा धनिया था और पनीर लेके आए थे। इनको नहीं पता था मैंने मेथी मलाई मटर बनाई है तो बोले कोई नहीं, फिर ये कल बना लेना। पनीर लेके आए थे और यहाँ पर ये बिस्किट हैं बच्चों के लिए। तो मैं बच्चों के लिए इस तरह के बिस्किट मतलब मंगाती हूँ, अच्छे रहते हैं। जब भी बच्चों का मन हो एक पैकेट दे दो ना, वो सीलने का डर ना कुछ का, मुझे बहुत पसंद है इस तरह की बिस्किट। तो यहाँ पे फिर उसके बाद मैंने बनाया था खाना, तो ये लगी है थाली, गाजर का हलवा, सब्जी और रोटी प्याज के साथ, बहुत टेस्टी लगी थी, बहुत अच्छी सब्जी बनी थी, बहुत टेस्टी। तो लीजिए आप भी खा लीजिए और इस सब्जी को ट्राई ज़रूर करना, मुझे बताना। कर देते हैं वीडियो का एंड। राघव कहाँ है? राघव? राघव कहाँ है? कहाँ है? दिखा, दिखाओ दिखाओ। कहीं छुप रहा है क्या ये? कहीं छुप रहा है क्या ये? <laughs> मिल गया। आजा। धप्पा। नींद नहीं आ रही तेरे को?
नहीं आती नहीं है।
हाँ? नहीं आ रही? आ जा तो सो
स्विमिंग पूल।
दोबारा। कैसा लगा?
ये क्या?
चलिए बज गए पौने दस बज रहे दस में दस मिनट की देर है ना?
कौन गया? हाँ।
तो वीडियो को कर देते हैं एंड।
एंड
मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Radhe Radhe, good night.
take care Radhe Radhe bye bye good night
मुंह में चश्मा नहीं दो, गुड नाइट कर दो अच्छे से।
good night
Good night, bye bye.
good night Baba.
Baba नहीं, बाय बाय।
<laughs>